नमस्कार, वेलकम, सुस्वागतम प्यारे विद्यार्थियों। कक्षा आठ का जो मॉडल प्रश्न पत्र सभी विषय का परीक्षा के अंदर बुकलेट में आने वाला है, वो मॉडल प्रश्न पत्र मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो उस मॉडल प्रश्न पत्र के अंदर किस तरह से सवाल आएंगे और आपको कैसे आंसर देने हैं, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाएं और अपने साथी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए, आपके अस्सी नंबर का पेपर होगा, हिंदी विषय का पेपर है ये, आप देख पा रहे हैं कक्षा आठ विषय हिंदी। समय आपको मिलेगा ढाई घंटे का और बुकलेट रूपी पेपर होगा, यानी ऐसा पेपर जिसके अंदर आपको चिन्ह लगा करके यहाँ सही उत्तर भर के वापस आपको जमा करवाना होगा। जैसे पहला सवाल है, अभी न होगा मेरा अंत पंक्ति में किस ऋतु के लिए कहा गया है, तो सी आपका सही जवाब है, स आपको यहाँ पर कोष्टक में भरना है। लाख की चूड़ियों को आकार देने के लिए किस वस्तु का उपयोग किया जाता है, तो मुंगेरिया वस्तु का उपयोग किया जाता है। अ आपको यहाँ पर सही आंसर कोष्टक में भरना है। अगला है, अमृत शब्द का प-, विपरीत शब्द है, अमृत का उल्टा क्या होगा भाई, विष होगा। ब आपका सही जवाब है, यहाँ पर कोष्टक में आएगा। प्रत्युष शब्द का समानार्थी शब्द चुनकर लिखिए, तो प्रत्युष का अर्थ होता है प्रातःकाल, समानार्थी मतलब समान अर्थ वाला लिखना है, तो अ आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। बदलू को किस बात से चिढ़ थी, तो बदलू को कांच की चूड़ियों से चिढ़ थी, क्योंकि वो लाख की चूड़ियाँ बनाता था, इसलिए यहाँ पर ब सही आंसर आपके आ जाएगा। बस तो फर्स्ट क्लास है, वाक्य में विशेषण कौन सा है, तो विशेषण है वो फर्स्ट है जो क्लास की विशेषता बता रहा है, तो यहाँ पर आपका ब है वो सही जवाब हो जाएगा। इस तरह से आपको कोष्टक में सही जवाब भरने हैं। हम भिखमंगों की खाली जगह स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, तो दुनिया में द आपका सही जवाब होगा, तो यहाँ पर आपको कोष्टक में द भरना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण मॉडल पेपर है, इसमें से परीक्षा में बहुत सारे सवाल आने वाले हैं, तो इसको जरूर आप सभी देख लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। चींटियों की अनूठी दुनिया पाठ के आधार पर तमिल में चींटियों को कहा जाता है, तमिल में चींटियों को है वो कड़ीद कहा जाता है भाई, यहाँ काड़ीद लिखा हुआ है, कड़ीद है, तो द आपका सही जवाब हो जाएगा। रविंद्र शब्द का संधि विच्छेद बताना है, रविंद्र का होता है रवि धन इंद्र, रवि में वी छोटी है और ई में भी इंद्र की ई की मात्रा छोटी है, तो ब आपका यहाँ सही जवाब हो जाएगा। दो शब्दों के मिलने से क्या बनता है, तो दो शब्दों के मिलने से समास बनता है, अ आपका सही जवाब होगा। आपको पता होगा दो वर्णों के मिलने से संधि बनती है, लेकिन दो शब्दों के मिलने से समास बनता है, तो अ सही जवाब है। चिड़िया, चिड़िया की चोंच में क्या दबा हुआ था, तो तिनका दबा हुआ था, ब आपका सही जवाब है। यहाँ पर आपको कोष्टक में ब भर देना है। इस तरह से आपके ऑब्जेक्ट टाइप के पंद्रह सवाल आएंगे, बाकी वाले मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद किस तरह से मिलान के और खाली जगह के सवाल है वो सारे बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आप Anil Classes यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और जो भी गुरुजन देख रहे हैं अपने स्टूडेंट्स तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें और जो भी स-, स्टूडेंट्स देख रहे हैं वो अपने साथी स्टूडेंट्स के साथ जरूर शेयर करें, जिससे उनको फायदा हो सके एग्जाम से पहले। जहाँ पर मुर्गियों को रखा जाता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे दड़बा कहते हैं, स आपका सही जवाब आ जाएगा। नैनन के जल सो पग धोए पंक्ति में किसने पैर धोए, तो श्री कृष्ण ने भगवान सुदामा के पैर धोए थे। ब आपको यहाँ पर सही जवाब लिखना है। पडुकोटई किस राज्य का जिला है? तो पडुकोटई वाला पार्ट आपका आया हुआ है तो वो तमिलनाडु का जिला है। साइकिल वाले आंदोलन संबंधित तो द आपका सही जवाब हो जाएगा। गौरैया की टोपी में कितने फुदने जड़े थे? तो ब आपका सही जवाब हो जाएगा, पाँच फुदने लगाए गए थे। तो इस तरह से ये थे आपके ऑब्जेक्ट टाइप के पंद्रह सवाल जो एक एक नंबर के यानी पंद्रह इंटू एक बराबर पंद्रह नंबर का आपके ऑब्जेक्टिव टाइप यानी ऑप्शन अ ब स द वाले सवाल आएंगे। उसके बाद आपके सात सवाल है वो खाली जगह के आएंगे, ये आप देख पा रहे हैं बिल्कुल सात नंबर का एक एक नंबर के सात सवाल है और यहाँ पर खाली जगह के आंसर दिए हुए हैं, आपको इसमें से छांट करके खाली जगह भरनी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अभी न होगा मेरा, इसके अंदर क्या आएगा भाई, अंत आएगा, तो ये यहाँ पर आपको अंत भर देना है। मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर, तो यहाँ पर स्वप्न भरना है दूसरी खाली जगह में। तीसरा है जगह एक प्रत्युष मनोहर, आपने कविताएं हैं वो दो तीन वो अच्छे से याद कर लें, ये कविता में से आपके सात नंबर के सवाल है वो खाली जगह वाले आने वाले हैं। धोती फटी सी लटी दुपट्टी, ठीक है ना, ये भी आपको पता है कृष्ण भगवान वाले पाठ में से लिया गया है। पूछत दीनदयाल को धाम, तो यह पांचवें के अंदर धाम आ जाएगा। ऐसे बेहाल विवाहिन सो पग कंटक जाल लगे पुनि जोई, तो यहाँ विवाहिन आ जाएगा। और लास्ट वाला है खाली जगह काख में चापी रहे तुम, तो पोटरी आ जाएगा। क्या है, काख में क्या छुपा के रखा था, पोटरी छुपा के रखा था। ये तीन कविताएं जो आपके कोर्स में उसको अच्छे से याद कर लें, उसमें से आपके ये सात नंबर के सात खाली जगह आने वाली है। बहुत ही अच्छे से सिंपल से आप सात नंबर हासिल कर सकते हैं। उसके बाद अब एक आएगा छः नंबर के सवाल आएंगे, एक एक नंबर के छः सवाल है, छः नंबर के कुल, जहां पर आपको सही और गलत का निशान लगाना है और कुछ भी नहीं करना है। पहला है दोषों का पर्दाफाश करना बुरी बात नहीं है, ये इसका आपके है वो सही हो जाएगा, क्योंकि ये इस तरह इस पाठ में लिखा हुआ है कि दोषों का पर्दाफाश करना बुरी बात नहीं है, तो आपके इसमें राइट हो जाएगा। भारतवर्ष सदा कानून को धर्म नहीं मानता, गलत है, कानून को धर्म मानता है ऐसा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपके दूसरे में गलत का निशान लग जाएगा। तीसरा, ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है, राइट है, पाठ के अंदर लिखा हुआ है कि आजकल ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है, तो तीसरे में राइट हो जाएगा। सांप मन ही मन बाज की मूर्खता पर दुखी था नहीं खुश था, तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। <coughs> आदमी तो लिबास से फकत लाज ही नहीं ढकता, ये गवरा ने कहा था गवरैया को, तो ये राइट हो जाएगा। कपड़ा बुनने वाले को बुनकर कहा जाता है, ये भी राइट हो जाएगा। तो आपके पहले का उत्तर राइट है, दूसरे का गलत है, तीसरे का राइट है, चौथे का गलत है, पांचवे का राइट है, छठे का राइट है। इस तरह से आप छः नंबर आसानी से सिर्फ ये राइट और रॉन्ग यानी गलत और सही का निशान लगा के प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद आपके पर्यायवाची शब्द से संबंधित चार नंबर के सवाल आएंगे, एक एक नंबर के चार। तो ये किस तरह से आएंगे देखो, नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखने हैं। चंद्रमा के दो पर्यायवाची लिखने हैं तो आप लिख सकते हैं राकेश, चंद्र। इसके अलावा और भी बहुत सारे पर्यायवाची शब्द है, आप याद कर लें और उसमें से कोई भी दो आपको लिखने हैं। पुष्प के पूछे हैं तो कुसुम फूल लिख दिया, ठीक है ना।
भ्रमर के पूछे हैं तो अली और भोरा लिख दिया, सूर्य के पूछे हैं तो रवि और भानु लिख दिया। इसके अलावा भी और बहुत सारे हैं इनके पर्यायवाची शब्द है, वो आप लिख सकते हैं। अब एक आता है मिलान वाला सवाल, पांचवा सवाल आपके मिलान से संबंधित आएगा। वाक्यांश दिए होंगे, दोनों को आपस में मिलान करना है। ये भी चार नंबर के आएंगे, बहुत ही अच्छे सवाल है, सिंपल है। हम दीवानों की क्या हस्ती से मिल जाएगा, मस्ती का आलम साथ चला से मिल जाएगा, आए बनकर उल्लास अभी से मिल जाएगा, हम धूल उड़ाते जहां चले। इस तरह से इनका सही मिलान करने पर आपको चार नंबर आसानी से मिल जाएंगे। आप देख रहे हैं Anil Classes यूट्यूब चैनल और यहाँ पर आपको कक्षा आठ, दस, बारह, पाँच सभी के मॉडल पेपर के साथ साथ रीट और B S T C P T T की संपूर्ण तैयारी संबंधित वीडियो समय समय पर मिलते रहते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको आने वाले समय में भी बहुत ही हेल्पफुल वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नीचे दिए गए वाक्यों को समानार्थिक शब्द लिखिए, यानी यहाँ पर आपको पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। समानार्थी का मतलब है पर्यायवाची, आपने पर्यायवाची याद किए हैं तो वही समानार्थक है, ये भी ध्यान रखना है। तो उनको आपको लिखना है। चार नंबर का सवाल आएगा, वस्तु के बदले वस्तु लेना देना क्या कहलाता है? वस्तु विनिमय कहलाता है। ये भी लाख की चूड़ियाँ वाले पार्ट में से। कई वर्षों पुराना हो उसे पुरातन कहते हैं। सरलता से मिल जाना सुलभ कहलाता है और सौ साल का समय शताब्दी कहलाता है। इस तरह से ये चारों ही भरने पर आपको चार नंबर आसानी से मिल जाएंगे। ये था अ भाग जो बहुत ही सिंपल सीधा आने वाला है। उसके बाद ब भाग में आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे दो दो नंबर के, तो उसके बारे में देखते हैं। समझदार आदमी को शाम वाली बस से सफ़र क्यों नहीं करना चाहिए? ये खटारा वाली बस थी, उससे दो नंबर का सवाल है। आपको यहाँ पर तीन लाइनें दी गई है, ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन लाइन में आपको उत्तर भरना है। आपको कौन सी ऋतु सबसे अच्छी लगती है और क्यों, इसके बारे में भी आपको दो से तीन लाइन यहाँ लिखनी है। छोड़ी हुई लाइनें आएगी इस तरह से खाली, और उसी के अंदर आपको अपना फिक्स उत्तर लिखना है। आगे नीचे दिए गए मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे नौ दो ग्यारह है तो आपको इस तरह से पहला तो उसका अर्थ लिखना है कि भाग जाना, उसके बाद उसका वाक्य प्रयोग ऐसे लिख के लिखना है, मोहन कुत्ते को देखकर नौ दो ग्यारह हो गया। आप कोई उसका वाक्य प्रयोग दूसरा भी कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा है आंखों का तारा, तो इसका अर्थ है अत्यधिक प्रिय, पहले अर्थ लिखना है, उसके बाद वाक्य प्रयोग करना है। सोहन अपने माता पिता के आंखों का तारा है, या मोहन अपने गुरुजी के आंखों का तारा है, या अन्य कोई भी वाक्य इस तरह से आपको बनाना है। तो ये दो नंबर के सवाल है जो मुहावरा संबंधित आएंगे, बहुत ही सिंपल और सीधे हैं। उसके बाद है उपसर्ग लगाकर दो नए शब्द बनाने, जैसे पर उपसर्ग लगाकर इसने पूछ लिया दो नए शब्द बनाओ, तो पर के आगे हार लगा दें पर हार हो जाएगा, पर के आगे कार लगा दें पर कार हो जाएगा। इस तरह से आप और भी बना सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ केवल दो ही इस तरह से जैसे मैंने दिखाए हैं वैसे बनाने हैं, जिससे आपको दो अंक आसानी से मिल पाएंगे। <clears throat> आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
ग्यारहवां कोरोना वायरस से बचाव के कोई दो उपाय बताने। तो आप चार, दो दो लाइनें छोड़ी हुई है, आप चाहें तो एक लाइन का या दो लाइन का कितना भी लिख सकते हैं। बहुत सारे उपाय आपको याद होंगे। हमेशा मास्क लगा कर रखें, समय पर वैक्सीनेशन करवाएँ, दो गज की दूरी बना कर रखें, ठीक है, साबुन से समय समय पर हाथ धोएँ, ये सभी समय समय पर सैनिटाइज करते रहें, ठीक है। ये सभी कोरोना से बचाव के उपाय आपको कोई भी दो लिखने हैं, जैसे एक और एक, ये दो लिख दिए, ठीक है। अगला सवाल है, गाड़ी चलाते समय कौन कौन सावधानी रखनी चाहिए। इसमें भी आपके दो लाइन है, दो नंबर का सवाल आए मतलब दो लाइन लिखनी है, जैसे सीट बेल्ट लगाना चाहिए, दो पहिया वाहन चलाते समय हेलमेट पहनना चाहिए, या अन्य और भी बातें आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, साइकिल की विनम्र सवारी क्यों कहा गया है? साइकिल की सवारी को विनम्र सवारी क्यों कहा गया? ये तीन अंक का है, इसलिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच लाइनें लगभग छोड़ी गई है। आप तीन से चार लाइन में इसका उत्तर साइकिल के बारे में आपको लिखना है। इस तरह से लिख करके ये बुकलेट जो आएगी उसको आपको वापस दे देना, आपको अलग से पेपर नहीं मिलेगा। कामचोर कहानी क्या संदेश देती है, तीन अंक का सवाल है, आपको तीन से चार लाइन में लिखना है। ये पेपर है बिल्कुल जो S R S C R T Udaipur है उसके द्वारा जारी किए गए हैं और वहाँ से आपको बिल्कुल अच्छे से और महत्वपूर्ण सवाल है ये आपके एग्जाम में आने वाले हैं। अब है एक गद्यांश आएगा, गद्यांश का मतलब यहाँ से लिखा हुआ जो तीन चार लाइन आएगी उसमें से आपको तीन सवाल पूछे जाएँगे, तो उन सवालों को उत्तर देने हैं। या पंद्रह से सत्रह सवाल है, पंद्रह सोलह सत्रह तीन सवाल है, इनके उत्तर आपको इसमें से देने। जैसे पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी बहती थी, अपने रास्ते पर बिखरे पत्थरों को तोड़ती शोर मचाती हुई नदी बड़े जोर से समुद्र को लपकती जाती थी। जिस जगह पर नदी और समुद्र का मिलाप होता था वह लहरें दूध के झाग सी सफेद दिखाई देती थी। ये सांप और बाज वाले पार्ट में से आया है। नदी कहाँ पर बहती थी ये पूछा है, तो यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी बहती थी। ये आपके पंद्रहवें सवाल का उत्तर हो जाएगा। आप आराम से लिख पाएंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि सीधा इसमें से छांट करके ही आपको लिखना है। अगला सवाल पूछा है, नदी और समुद्र के मिलाप के स्थान पर लहरें कैसी दिखाई देती थी? तो ये देखिए आप, वहां लहरें दूध की झाग सी सफेद दिखाई देती थी। ये सोलहवें सवाल का उत्तर है, आपको यहाँ पर लिख देना है। अगला सवाल है सत्रहवां, पूछा है शोर मचाना शब्द का क्या अर्थ है? तो शोर मचाना शब्द का अर्थ आपको बताना है। शोर मचाने का मतलब होता है आवाज करना, हाको करना हिंदी में, मारवाड़ी में कहा जाए तो, और नहीं तो उसको कहते हैं आवाज करना, हिंदी में आपको उत्तर लिखना है। नीचे दिए गए पद्यांश पंक्तियों का भावार्थ लिखना है। ये आपकी कविता आएगी एक तीन चार लाइन की, और इसका आपको अर्थ यहाँ पर तीन से चार लाइन में लिखना है। चार से पांच लाइन छोड़ी हुई है, आपको यहाँ पर इसका अर्थ लिखना है। अब है भाग स, इसमें आएगा आपके कहानी आई है, कोई भी दोनों में से एक लिखनी है। तीन नंबर का सवाल है, चाहे तो आप मेहनत का फल मीठा होता वाली कहानी लिख सकते हैं, चाहे तो आप जैसे को तैसा वाली कहानी लिख सकते हैं। जैसे मेहनत का फल मीठा होता वाले में आप वो लिख सकते हैं कि एक बार एक लड़का था और वह अपने घर पे कोई काम काज करता नहीं था। उसके पिताजी ने उसको कहा कुछ कमा करके लेके आ। उस दिन एक दिन उसने अपनी माँ से पैसा ले लिया, दूसरे दिन अपनी बहन से ले लिया, तीसरे दिन सेठ ने सभी को बाहर भेज दिया। फिर उससे कहा, उसने मेहनत की और चवन्नी प्राप्त कर ली, वो वाली कहानी लिख सकते हैं। जैसे को तैसा वाले में आप चूहे और शेर वाली कहानी लिख सकते हैं कि एक बार किसी तरह से चूहा था वो शेर की पकड़ में आ गया और शेर ने उसको दबोच लिया। तो चूहे ने कहा कि तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे कभी काम आऊँगा। तो शेर हंसा, लेकिन उसने उसको छोड़ दिया। एक दिन शेर था वो जंगल में जाल में फंस गया और चूहे ने किस तरह से जाल काटा और बाहर आ गया। इससे हमें सीख मिलती है कि कर भला तो हो भला, यानी जैसे को तैसा। तो दोनों में से कोई भी एक कहानी आपको लिखनी है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से 10 से 15 लाइन में ये कहानी लिखनी है। उसके बाद अगला सवाल आया है, कोई 3 दिवस का छुट्टी लेने हेतु अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र अपने प्रधानाध्यापक को लिखना है। तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन लिखनी जाती है, सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक, विषय भी लिखना है और साथ में लिखनी है। उसके अलावा यदि आप चाहें तो विद्यालय में वार्षिक उत्सव पर पात्रों का चयन करते हुए संवाद के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है आपका ये प्रार्थना पत्र वो ठीक रहेगा। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ये इस तरह से आपका सवाल था। उसके बाद में इक्कीसवां और अंतिम सवाल है, 8 नंबर का है, निबंध लिखना है किसी भी एक विषय पर, हमारा विद्यालय, किसी यात्रा का दृश्य या स्वच्छ भारत अभियान, तीनों में से किसी भी एक पर आपको 10 से 15 लाइन का निबंध लिखना है। तो मेरे हिसाब से हमारा विद्यालय सबसे बेस्ट रहेगा, इस पर आप 10 से 15 लाइन का एक निबंध लिख लें, आपको 8 नंबर आसानी से मिल जाएगी। तो इस तरह से ये आपके पेपर था जो आपके एग्जाम 2022 हिंदी विषय का आने वाला है। तो Anil Classes यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे आपको बाकी वाली वीडियो है वो भी समय पर मिल पाएंगी। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।